हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका मेंटोर अर्जुन दुआ। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम करेंगे CLASS12 NCERT MATH का फर्स्ट चैप्टर। फर्स्ट चैप्टर में 1.1 एक्सरसाइज। तो देखिए, इसके सबसे पहले हमने इसके एग्जाम्पल्स पहले, पहले दो सम हमने इसके कर लिए हैं। आज जो है हम इसके थर्ड क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास, check whether the relation are defined as the set 1 2 3 4 5 6 as the relation. देखिए क्या गिवन है हमें, b equal to a plus 1 is symmetric, reflexive, symmetric और ट्रांजिटिव। तो हमें यहाँ पे चेक करना है जो रिलेशन दिया गया है वो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है या फिर ट्रांजिटिव है। तो देखिए किस तरह से करेंगे हम। तो सबसे पहले रिलेशन में जो है हम ये वाली वैल्यूज़ को पुट कर देंगे, जिससे हमारे पास जो है क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। तो देखिए जब हमने ए में 1 पुट किया तो हमारे पास जो है क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा, यानी कि 1 2 का रिलेशन बनेगा। और इसी तरह से 2 3 का बनेगा। जब हम 2 पुट करेंगे, फिर जब हम 3 पुट करेंगे तो क्या आएगा, 3 और 4 का आएगा। इस तरह से 3 के बाद हम करेंगे 4 पुट तो 4 और 5 का आ जाएगा। 5 पुट करेंगे तो 5 और 6 का आ जाएगा। अगर हम 6 पुट करेंगे तो 6 और 7 का आएगा। लेकिन हमें जो है 6 तक की वैल्यू पुट करनी, यानी कि 6 से तक की वैल्यू आनी चाहिए थी हमारे रिलेशन में, जिससे हमारा रिलेशन पूरा आ जाएगा। अगर हम उससे एक्स्ट्रा लगाएंगे तो वो रिलेशन से बाहर रहेगा। तो देखिए अब हमें इसमें क्या चेक करना है कि ये सिमेट्रिक है, रिफ्लेक्सिव है या फिर ट्रांजिटिव है। तो सबसे पहले देखिए रिफ्लेक्सिव किस तरह से हमें प्रूव करना होगा। रिफ्लेक्सिव में देखिए सबसे पहले हमें नंबर्स जो हैं सेट में क्या दिए गए थे, 1 2 3 4 5 6। तो हमें रिफ्लेक् रिलेशन में देखना था कि अगर रिलेशन में 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 अगर हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। अगर इनमें से एक भी ना हो तो वो हमारा क्या रहेगा, not trans sorry not reflexive हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे रिलेशन में क्या आपको दिख रहा है, कोई भी सेम नहीं दिख रहा, जिसके कारण यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा ये रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा। फिर ये हमारा क्या हो जाएगा, नॉट रिफ्लेक्सिव। जैसे कि देखिए आपको Example दिख रहा होगा, मैंने यहाँ पे दिया था। अगर हमारा ये रिलेशन में आ जाता तो हमारा जो है रिफ्लेक्सिव हो जाता, लेकिन ये रिलेशन से बिलोंग नहीं कर रहा, जिससे ये नॉट रिफ्लेक्सिव हो गया। अब हम चेक करेंगे कि क्या ये सिमेट्रिक है या फिर नहीं है। देखिए सिमेट्रिक के लिए हम किस तरह से चेक करेंगे, अगर 1 2 रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, देखिए 1 2 तो रिलेशन में बिलोंग कर रहा था, जब हमने ए की जगह पर 1 पुट किया था तो हमारे पास बी क्या आया था, 2। तो यहाँ पे जो है हमारे पास 1 और 2 का रिलेशन आ गया, आ गया, यानी कि रिलेशन से बिलोंग कर रहा है। लेकिन क्या 2 और 1 रिलेशन में बिलोंग करेगा, नहीं करेगा हमारा रिलेशन में बिलोंग। अगर मान लीजिए हमने ए की जगह पर 2 रखा तो हमारा 2 और 3 का सेट बन रहा था, 2 और 3 का पेयर बन रहा था, तो 2 और 1 का तो नहीं बन रहा था, जिससे ये नॉट सिमेट्रिक हो जाएगा।
उसके बाद देखिए अब हमें क्या प्रूव करना है, ट्रांजिटिव करना है। तो देखिए ट्रांजिटिव के लिए हम किस तरह से करेंगे, ट्रांजिटिव के लिए अगर वन और टू रिलेशन में है, टू और थ्री भी रिलेशन में है, यानी कि वन भी वन और टू का पेयर भी रिलेशन में था और टू और थ्री का भी रिलेशन में बिलोंग कर रहा है। फिर हम चेक करेंगे कि क्या वन और थ्री का भी रिलेशन बिलोंग कर रहा है या फिर नहीं। तो देखिए जब हमने ए की जगह पर वन पुट किया तो हमारे पास बी तो टू आएगा, थ्री तो नहीं आएगा, तो ये हमारे रिलेशन में बिलोंग नहीं करेगा, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, नोट ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो रिलेशन नाइदर तो रिफ्लेक्सिव होगा, ना ही सिमेट्रिक होगा और ना ही ट्रांजिटिव होगा। इसी तरह से देखिए क्वेश्चन फोर्थ है हमारे पास, इसमें show that the relation R in, ये देखिए कैपिटल आर यानी कि ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, डिफाइंड एज आर, और ए बी रिलेशन क्या गिवन है हमें, देखिए यहाँ पर A is less than and equal to B is reflexive transitive no but not symmetric. तो हमें यहाँ पे शो करना है कि ये तो रिफ्लेक्सिव भी है और ट्रांजिटिव भी है, लेकिन सिमेट्रिक नहीं है रिलेशन। तो देखिए यहाँ पर अगर हम अगर हमारे पास जो है इक्वल ना दिया जाता है रिलेशन में तो हम हमारा जो है रिफ्लेक्सिव भी नहीं आता। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास दोनों इक्वल भी हो सकते हैं या फिर एक छोटा और एक बड़ा भी हो सकता है। अगर हम दोनों ही इक्वल ले लें, जैसे कि ए और ए, यानी कि one one two two three three, वो हमारे रिलेशन में आ जाएगा, यानी कि रिलेशन से बिलोंग करेगा, तो वो रिलेशन हमारा रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। आप कोई भी Example दे सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया। तो देखिए अगर टू और फोर रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, यानी कि टू छोटा है फोर से, ये सही बात है, तो ये हमारा जो है रिलेशन में बिलोंग करेगा। लेकिन क्या फोर और टू रिलेशन में बिलोंग करेगा? क्या ए हमारा छोटा रह सकता है? नहीं रह सकता, इक्वल हो सकता है लेकिन छोटा नहीं होगा, तो ये हमारे रिलेशन में बिलोंग नहीं करेगा। तो four is greater than two, four जो है बड़ा है टू से, इसलिए रिलेशन में बिलोंग नहीं करेगा और इसलिए ये क्या हो जाएगा, नॉट सिमेट्रिक हो जाएगा। अब हम चेक करेंगे कि अब हमें ये प्रूव करना है कि ये जो है हमारा ट्रांजिटिव है। तो ट्रांजिटिव के लिए देखिए किस तरह से करेंगे। अगर ए बी जो है रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, बी सी भी रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, तो क्या ए और सी भी रिलेशन से बिलोंग करेगा? यस करेगा। मान लीजिए कोई भी Example ले सकते हैं, जैसे कि वन और टू का ले लीजिए, वन और टू रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, वन छोटा है टू से, फिर हम टू और थ्री का ले लेंगे Example, देखिए किस तरह से। तो टू और थ्री भी रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, ए हमारा छोटा है बी से, तो देखिए ए जो हमारा फर्स्ट नंबर पर है और बी सेकंड नंबर पर है, यानी कि देखिए ये हमारा जो है कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। फिर अब हम चेक करेंगे क्या वन और थ्री, वन और थ्री भी रिलेशन से बिलोंग कर रहा है या फिर नहीं। तो देखिए वन हमारा छोटा है किससे, बी से, सॉरी थ्री से, तो ये हमारा जो है क्या हो जाएगा, रिलेशन में बिलोंग करेगा, इसके कारण ये क्या हो जाएगा, ये हमारा ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो हमें यही शो करना था, रिलेशन हमारा रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव तो है लेकिन सिमेट्रिक नहीं है।
इसी तरह से देखिए हमारे पास क्वेश्चन फिफ्थ है, check whether the relation R in defined as R. तो देखिए रिलेशन हमारे पास क्या गिवन है, A is less than and equal to B के क्यूब के। तो देखिए हमारे पास रिलेशन ये है, इज़ रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। तो यहाँ पे हमें बताना है कि ये तीनों ही हैं, शो करना है या फिर चेक करना है। तो देखिए चेक करेंगे हम यहाँ पर। तो सबसे पहले रिलेशन में हम कोई भी वैल्यू को यहाँ पर रख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी Example दिया था इसका वन बाई टू और वन बाई टू। ये देखिए अगर इसको हम पुट कर दें ए और बी की जगह पर तो क्या हमारे पास ये रिलेशन में बिलोंग करेगा वन और टू। तो देखिए ये हमारा जो है रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नोट रिफ्लेक्सिव। जैसे कि मैंने आपको बताया था अगर अब हमें एक भी ऐसा मिल जाए जो रिलेशन से बिलोंग ना करे तो हम उसी का Example ही देंगे, यानी कि वो ही हमारे लिए सही रहेगा। अगर हमारे पास देखिए मान लीजिए तीन, तीन Example देखें कोई भी हम, अगर दो हमारे सही आ रहे हैं, दोनों रिलेशन से बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन जो तीसरा है वो रिलेशन से बिलोंग नहीं कर रहा, तो हम यहाँ पे जो है तीसरा Example ही दिखाएंगे कि ये रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा। इसी तरह से देखिए हमारे पास जो है आगे हमें क्या प्रूव करना है, हमें शो कर देखना है कि सिमेट्रिक है या फिर नहीं है। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे Example लिया वन और टू का, यानी कि ए छोटा है बी से, तो यहाँ पे ये रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, यानी कि वन का वन जो है टू के क्यूब से छोटा रहेगा। इसी तरह से फिर हम चेक करेंगे कि क्या टू जो है छोटा रहेगा वन के क्यूब से। वन का क्यूब देखिए वन होगा, लेकिन टू का जो है टू, टू, टू से तो बड़ा होगा, यानी कि टू बड़ा रहेगा वन के क्यूब से, तो ये हमारा रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, नोट सिमेट्रिक। तो यहाँ पे देखिए अभी तक हमारा रिफ्लेक्सिव भी नहीं आया और सिमेट्रिक भी नहीं आया। अब यहाँ पे हम क्या चेक करेंगे कि क्या ये ट्रांजिटिव है या फिर नहीं है। देखिए ट्रांजिटिव के लिए यहाँ पे हमने क्या किया, थ्री और थ्री बाई टू रिलेशन से बिलोंग कर रहा है। देखिए इसकी वैल्यू जो है हमेशा बड़ी रहेगी थ्री बाई टू के क्यूब की। इसी तरह से थ्री बाई टू और सिक्स बाई फाइव में चेक करेंगे तो सिक्स बाई फाइव की वैल्यू बड़ी रहेगी। वो दोनों अगर रिलेशन से बिलोंग कर रहे हैं तो हम चेक करेंगे कि क्या थ्री और सिक्स बाई फाइव भी रिलेशन से बिलोंग करेंगे या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारे रिलेशन से बिलोंग नहीं करेंगे, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, नॉट ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे जो है तीनों ही क्या आ जाएंगे, नॉट रिफ्लेक्सिव, नॉट सिमेट्रिक और नॉट ट्रांजिटिव। तो यहाँ पे हमारा तीनों ही नहीं होंगे। इसी तरह से देखिए हमारे पास इसमें क्वेश्चन सिक्स है, show that the relation R in the set one two three given by R. Relation देखिए क्या गिवन है, one two two one, symmetric but neither reflexive nor transitive. तो देखिए रिफ्लेक्सिव के लिए आपको यहाँ पे सीधे दिख रहा है कि ये सिमेट्रिक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए अगर हमारे पास एक्स वाई है तो वाई एक्स भी हमारे पास है, यानी कि वन टू है तो टू वन भी है। तो यहाँ से तो हमें सीधा ही पता चल रहा है कि ये सिमेट्रिक तो है। लेकिन रिफ्लेक्सिव के लिए हमें क्या चाहिए था, जो सेट दिया गया था उसके सारे एलिमेंट्स उसमें जो है रिलेशन में सेम होने चाहिए थे, जैसे कि one one two two three three, यहाँ तक थ्री सेट है।
यानी कि इसमें हमारे वन थ्री एलिमेंट्स है तो यहाँ पे तीनों ही होने चाहिए थे, लेकिन ये हमारे रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा, तो ये क्या हो जाएगा, नॉट रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। यानी कि देखिए यहाँ पे हमारे पास जो है इनमें से कोई भी रिलेशन में बिलोंग नहीं कर रहा, जिससे ये क्या होगा, नॉट रिफ्लेक्सिव। सिमेट्रिक तो देखिए सिमेट्रिक तो हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया वन टू रिलेशन में है और टू वन भी रिलेशन में है, यानी कि एक्स वाई रिलेशन में है, बिलोंग कर रहा है, वाई एक्स भी कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। अब फिर हम चेक करेंगे कि क्या ये ट्रांजिटिव है या फिर नहीं। तो यहाँ पे हमें प्रूव भी करना है कि ट्रांजिटिव नहीं है, तो कोई भी Example दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिया वन और टू रिलेशन में है, टू और वन भी रिलेशन में है, पर इसके अलावा क्या देखिए वन और वन भी रिलेशन में बिलोंग करेगा, वन और वन तो रिलेशन में था ही नहीं, तो यहाँ पे जो है रिलेशन में बिलोंग नहीं करेगा, जिससे ये ट्रांजिटिव नहीं रहेगा। तो हमारा रिजल्ट क्या आ गया, रिलेशन आर जो है सिमेट्रिक है लेकिन रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं है। तो इसी तरह से देखिए हमारे पास क्वेश्चन सेवन्थ है, show that the relation R, show that the relation R in the set A of all the books in the in a library of a college given by R X Y. देखिए क्या है, X and Y have same number of pages is an equivalence relation. तो देखिए क्या है, हमारे पास एक सेट दिया गया है, किसका, लाइब्रेरी में जो बुक्स पड़ी होती है उनका सेट दिया गया है, यानी कि बुक्स का सेट है जो लाइब्रेरी में पड़ी है कॉलेज में, और जो है रिलेशन क्या गिवन है, सेट तो हमारे पास बुक्स का था, रिलेशन गिवन है एक्स और वाई जो है सेम नंबर की पेजेस पे बुक है, यानी कि सेम नंबर की पेजेस हैं। यानी कि मान लीजिए कोई बुक दो सौ नम-, दो सौ पेज की है, तो क्या दूसरी बुक भी 200 पेज की हो सकती है? हो सकती है। हमारे पास तो काफ़ी सारी जो बुक्स होती हैं सेम पेज की होती हैं लगभग। तो इसी तरह से देखिए अब जो हमें यहाँ पे क्या बताना है कि ये इक्विवेलेंस है, यानी कि इक्विवेलेंस के लिए हमें क्या शो करना होगा कि ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है। सबसे पहले देखिए हमारा रिलेशन बनाएंगे हम, क्या एक बुक जो है यानी कि खुद एक पेज, मान लीजिए कोई भी बुक है 200 पेज की, तो वो जो है हम उसको दो बार देखें तीन बार देखें वो 200 पेज की रहेगी। यानी कि हमने क्या किया, एक्स वाला ले लिया, यानी कि एक्स हमारा क्या है 200 है, यानी कि दोनों बार हमने 200 200 लिया, तो वो तो रिलेशन से बिलोंग करेगा, क्योंकि मान लीजिए कम से कम तो 100 पेज की तो बुक होगी लाइक कॉलेज में, कॉलेज में तो बड़ी बड़ी बुक्स ही होंगी जैसे कि आपको पता होगा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, एक्स और एक्स जो है रिलेशन में बिलोंग करेगा, यानी कि ये एक्स जो है सेम एक्स एक्स जो है सेम नंबर के पेजेस होंगे, सेम नंबर ऑफ पेजेस होंगे। इसी तरह से हम चेक करेंगे क्या एक्स और वाई भी रिलेशन में है। तो देखिए यहाँ पे मान लीजिए एक्स और वाई रिलेशन बिलोंग कर रहा है, यानी कि कोई एक बुक है, मान लीजिए इंग्लिश और हिंदी की बुक है, इंग्लिश की बुक में भी हमारे पास 300 पेज हैं, हिंदी में भी 300 पेज हैं, दोनों में 300 पेज हैं। तो हमने क्या किया, एक्स मान लीजिए इंग्लिश है और वाई हिंदी है, तो तीन, दोनों में तीन तीन सौ पेज हैं, वो रिलेशन से बिलोंग करेगा। सेम नंबर की पेजेस, सेम नंबर है हमारे पास उसमें पेजेस के।
इसी तरह से फिर हम उसको देखें, अगर हिंदी इंग्लिश देखें तो भी उसमें 300 पेज रहेंगे, कम तो नहीं होंगे ना। तो यहाँ पे हमारे पास जो है रिलेशन में बिलोंग करेगा, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। फिर अब हम चेक करेंगे कि क्या ये हमारा ट्रांजिटिव है या फिर नहीं है। तो ट्रांजिटिव के लिए देखिए किस तरह से करेंगे, अगर एक्स वाई जो है रिलेशन में बिलोंग करेगा, वाई जेड भी रिलेशन में बिलोंग करेगा, तो एक्स और जेड भी रिलेशन में बिलोंग करना चाहिए, तो ये रिलेशन में बिलोंग करेगा। कोई भी Example दे सकते हैं, मान लीजिए वही इंग्लिश हिंदी वाला ले लीजिए। इंग्लिश हिंदी में तो देखिए दो सौ पे तीन सौ पेज है हमारे, जैसे कि एक्स और वाई हमारा इंग्लिश हिंदी था तो यहाँ पे तीन तीन सौ पेज है, यहाँ पे वाई और जेड आके, यानी कि हिंदी और कोई भी बुक ले लीजिए, साइंस ले लीजिए, उसमें भी तीन सौ पेज है। तो यहाँ पे इंग्लिश और साइंस के भी पेज सेम ही रहेंगे तीन सौ। तो यहाँ पे जो है रिलेशन बिलोंग करेगा, जिससे ये क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो ये देखिए हमने जो है तीनों प्रूव कर दिए, यानी कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव हो जाएगा, तो हम कहेंगे रिलेशन क्या है, इक्विवेलेंस रिलेशन है। इस तरह से देखिए हमारे पास क्वेश्चन एट्थ है, show that the relation R, show that the relation R in the set A. A देखिए क्या गिवन है, one two three four five, given by relation क्या है, A minus B is even. तो यहाँ पर जो है मॉडुलस के अंदर है ए माइनस बी। तो देखिए अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इज़ एन इक्विवेलेंस रिलेशन। तो यहाँ पे हमें करना है कि ये इक्विवेलेंस रिलेशन है। फिर देखिए क्या करना है, show that all the elements of one three and five related to each other and all the elements of two और four are related to each other but not one but not element of one three five is related to any element two और फोर। देखिए इस तरह से हमारे पास जो है टू और फोर से भी बिलोंग नहीं करेगा। तो देखिए अब क्या करेंगे, सबसे पहले हमें यहाँ पे इक्विवेलेंस देखना है। तो इक्विवेलेंस के लिए तीनों ही होने चाहिए थे हमारे पास, जैसे कि मैंने आपको बताया। अगर देखिए वन और वन हम यहाँ पे पुट कर दें, यानी कि ए और ए या कह सकते हैं, तो वो हमारे पास ए वन ही आएगा रिजल्ट। मान लीजिए हमने यहाँ पे वन और वन पुट किया, ए की जगह और बी की जगह वन और वन पुट कर दिया, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ए वन ही आएगा, यानी कि रिजल्ट हमारा ज़ीरो होगा, और ज़ीरो क्या है, ई वन है। टू और टू भी पुट करके देख लीजिए, टू और टू भी हमारे पास ज़ीरो देगा, थ्री और थ्री भी ज़ीरो देगा, फोर फोर भी ज़ीरो देगा, फाइव फाइव भी ज़ीरो देगा। यानी कि जो सेट गिवन था वो हमारे रिलेशन से बिलोंग करेगा, जिसके कारण ये पहले क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। अब हम चेक करेंगे कि क्या ये सिमेट्रिक है या फिर नहीं है। देखिए अगर मॉडुलस ना होता तो ये हमारा सिमेट्रिक प्रूव ना हो पाता, लेकिन अब जो है सिमेट्रिक प्रूव हो जाएगा। तो देखिए अगर हमने यहाँ पर जो है ए बी की जगह कोई भी नंबर पुट कर लीजिए, मान लीजिए हमने यहाँ पर थ्री और वन को पुट किया, तो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे जब मान लीजिए पहले मैंने वन और थ्री को पुट किया और फिर मैंने थ्री और वन को पुट किया, तो देखिए रिजल्ट हमारा क्या आएगा, दोनों में टू आएगा, लेकिन एक में माइनस हो गया एक में प्लस होगा। तो यहाँ पे हमारा पहले रिलेशन से बिलोंग ना करता, लेकिन हमें क्या गिवन है यहाँ पर मॉडुलस गिवन है, जिसके कारण जो माइनस वाला था माइनस वाला था वो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो हमारा रिजल्ट दोनों क्या आ जाएंगे, दोनों प्लस में आ जाएंगे, दोनों इक्वल रहेंगे, जिससे रिजल्ट क्या हो जाएगा हमारा सिमेट्रिक प्रूव हो जाएगा। तो यहाँ पे Example देखिए, मैंने जैसे टू टू का लिया, आपने क्या लिखना है, ए, ए, ए माइनस बी जो मॉडुलस में है वो इवन रिजल्ट देगा। तो हमने क्या किया, माइनस ही अंदर लिया, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा माइनस कॉमन लिया या कह सकते हैं माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारे पास बी माइनस ए बी क्या रहेगा, ए वन ही रिजल्ट देगा। तो यहाँ पे बी ए भी रिलेशन से बिलोंग करेगा, तो ये सिमेट्रिक हो जाएगा। इसी तरह से अब हम यहाँ पे चेक करेंगे कि क्या ये ट्रांजिटिव है या फिर नहीं है। तो ट्रांजिटिव के लिए देखिए किस तरह से करेंगे। नाउ हम लेट कर लेंगे ए बी अगर रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, इसी तरह से बी और सी भी रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, यानी कि ए माइनस बी भी इवन नंबर है, बी माइनस ए भी इवन नंबर है, तो ए माइनस ए भी हमारे पास इवन ही रहेगा। क्योंकि देखिए अगर दो नंबर का कोई भी सम करें तो वो हमारे पास कोई भी इंटीजर का सम करें वो इवन देगा। तो इसी तरह से यहाँ पे हम अगर सब्ट्रैक्ट करें तो देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, इवन ही रिजल्ट देगा, तो जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो देखिए अभी ये हमारे तीनों ही प्रूव हो चुके हैं, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, तो ये इक्विवेलेंस हो जाएगा रिलेशन। अब हमारे पास जो है, हमारे पास गिवन था वन टू सॉरी वन और वन टू थ्री की जगह देखिए हमारे पास जो है क्या गिवन था यहाँ पर क्वेश्चन में हमारे पास था वन थ्री और फाइव था, तो यहाँ पे हमारे पास जो है वन थ्री फाइव जो है, वन थ्री फाइव जो है हमारा आपस में रिलेट करेंगे, क्योंकि ये सारे जो हैं सबसेट किसके हैं, ओड के, यानी कि तीनों एलिमेंट्स हैं हमारे वो ओड हैं। और इसी तरह से हमारा जो टू और फोर है वो भी आपस में बिलोंग करेगा, ये हमारा आपस में बिलोंग करेगा, यानी कि वन थ्री फाइव ये तीनों आपस में बिलोंग करेंगे। और इसी तरह टू फोर आपस में बिलोंग करेंगे, क्योंकि ये देखिए ये तो हमारा क्या हो जाएगा, ओड हो जाएगा। इसी तरह से ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा इवन हो जाएगा, जिसके कारण जो है ये दोनों आपस में, तो ये दोनों आपस में बिलोंग नहीं करेंगे, लेकिन ये खुद में ही आपस में बिलोंग कर सकते हैं। तो इसलिए ये हमारा जो है, जो हमें पूछा गया था कि आपस में बिलोंग क्यों नहीं करते, तो हमें यही का जो है कारण बताना है कि ये ओड है और ये इवन है, इसलिए ये आपस में बिलोंग नहीं करेंगे। तो देखिए आगे हमारे पास जो है नाइन्थ क्वेश्चन है। नाइन्थ क्वेश्चन में देखिए क्या है, show that of the show that each of the relation R in the set A. Set A देखिए क्या गिवन है, ज़ीरो से हमारा जो है एक्स बड़ा रहेगा और ट्वेल्व से छोटा रहेगा। और रिलेशन हमारे पास क्या गिवन है देखिए, अब जो हम, हम जो है यहाँ पे क्या पुट करेंगे, यहाँ पे हम इंटीजर्स पुट करेंगे। कैपिटल जेड आपको पता होगा इंटीजर के लिए शो होता है। इसी तरह से देखिए हमारे पास जो है रिलेशन का गिवन है। फर्स्ट पार्ट देखिए, ए माइनस बी जो मॉडुलस में इज मल्टीपल ऑफ फोर, तो यानी कि ए माइनस बी जो है मल्टीपल है किसका, फोर का। तो यहाँ पे हमें शो करना है कि ये इक्विवेलेंस है। Find the set of all elements related to one in each case. तो हमें यहाँ पे इसके जो है केस भी बताने होंगे। तो देखिए किस तरह से करेंगे हम।
सबसे पहले हमने जो है नंबर लिखे जो हमें यहाँ पे एक्स जगह पर पुट करने हैं। तो ज़ीरो के इक्वल भी ले सकते हैं और ट्वेल्व के इक्वल भी ले सकते हैं, और ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए और ट्वेल्व से छोटा होना चाहिए। तो हमने देखिए ज़ीरो से ट्वेल्व तक के यहाँ पे नंबर लिखे हैं। तो यहाँ पे ए माइनस बी हम कोई नंबर करें तो वो किसके मल्टीपल होना चाहिए, फोर के मल्टीप्लाई में होना चाहिए। तो देखिए इसी तरह से हमने क्या Example लिया, सबसे पहले किसको प्रूव करने के लिए, रिफ्लेक्सिव को प्रूव करने के लिए। रिफ्लेक्सिव किस तरह से हम शो करेंगे, यानी कि ए जो है यानी कि वन वन आपस में बिलोंग करना चाहिए, one one two two three three zero zero सारे आपस में होने चाहिए। तो देखिए हम क्या करेंगे, अगर हम इन्हीं को खुद से माइनस कर दें, यानी कि ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो, तो ज़ीरो मल्टीपल किसके है, फोर के, वन माइनस वन ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो अभी मैंने आपको बताया फोर के मल्टीपल है, टू माइनस टू वो भी ज़ीरो देगा, थ्री माइनस थ्री वो भी ज़ीरो है, four minus four, five minus five, six minus six, इस तरह से देखें तो सारा जो है सबके अगर आप खुद में से माइनस करें यानी कि वो जो है ज़ीरो देगा और ज़ीरो मल्टीपल है किसके, फोर के, तो ये हमारा रिलेशन क्या आ जाएगा, रिफ्लेक्सिव आ जाएगा। अगर इनमें से एक भी ना होता तो हमारा जो है मान लीजिए हमारे पास इलेवन ना बनता किसी कारण, जिसके कारण ये हमारा क्या हो जाता, नोट रिफ्लेक्सिव हो जाता। लेकिन जो है हमारा जो है रिलेशन में सभी चीज़ें आएंगी जो हमें सेट में गिवन थी, तो वो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। अब हम यहाँ पे चेक करेंगे कि क्या ये सिमेट्रिक है या फिर नहीं है। तो सिमेट्रिक के लिए देखिए किस तरह से करेंगे, ए माइनस बी अगर रिलेशन में आ रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया ए माइनस बी को ये नंबर हम पुट कर लें वो फोर से मल्टीपल है, तो हम चेक करेंगे कि क्या बी माइनस ए भी रिलेशन में आ सकता है। तो यस, यहाँ पर भी आएगा, क्योंकि ये मॉडुलस है, मॉडुलस के कारण ये हमारे पास आ जाएगा। अगर देखिए तो ये हमारा जो है सिमेट्रिक हो जाएगा, यानी कि रिलेशन हमारा सिमेट्रिक हो गया। अब हम चेक करेंगे कि क्या ये इसका रिजल्ट ट्रांजिटिव भी आ सकता है या फिर नहीं। तो देखिए ट्रांजिटिव के लिए हम क्या करेंगे, ट्रांजिटिव के लिए हमने यहाँ पे नंबर रखा, देखिए जैसे कि कोई भी नंबर ले लीजिए, A minus B is a multiple of four, B minus C भी मल्टीपल है फोर के, दोनों रिलेशन से बिलोंग कर रहे हैं, तो दोनों को हमने कंपेयर करते हुए हमने निकाला ए माइनस सी भी रिलेशन से बिलोंग करेगा, यानी कि ए माइनस सी भी हमारा जो है मल्टीपल होगा किसके, फोर के। तो यहाँ पे हमारा ए सी भी बिलोंग करेगा रिलेशन से, तो रिलेशन क्या आ गया हमारा ट्रांजिटिव, और हमारे जो है तीनों ही आ रहे हैं, जिसके कारण रिलेशन एंड में क्या आ जाएगा हमारा रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव है, तो रिलेशन हो गया हमारा इक्विवेलेंस। तो यहाँ पे जो है ऊपर जैसे कि मैंने आपको कहा था कोई भी नंबर ले लीजिए, तो आप यहाँ पे वन फाइव नाइन लेके सॉल्व भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको Example बताया, वन माइनस वन क्या होगा, ज़ीरो, ज़ीरो किसके रिजल्ट में होगा, फोर के, यानी कि फोर के मल्टीपल होगा। इसी तरह से फाइव माइनस वन भी क्या होगा, multiple of four, nine minus one eight होगा, एट भी मल्टीप्लाई होगा फोर के। तो आप इन तीनों का Example यहाँ पर दे सकते हैं। इसी तरह से देखिए सेकंड पार्ट है हमारा ए इक्वल टू बी, यानी कि रिलेशन गिवन है ए इक्वल टू बी। तो अगर ए इक्वल टू बी है तो एक बंदा खुद के इक्वल हो सकता है, यानी कि ए इक्वल टू ए हो सकता है, तो वो रिलेशन से बिलोंग करेगा, वो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव। फिर देखिए लेट कर लेंगे हम ए, अगर ए बी जो है हमें जैसे कि मैंने बताया यहाँ पे तीनों ही सॉल्व करना है, रिफ्लेक्सिव हो गया। अब हम चेक करेंगे कि क्या ये सिमेट्रिक है या फिर नहीं। देखिए अगर ए बी रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, यानी कि ए इक्वल टू बी है, तो हम कह सकते हैं कि बी भी इक्वल होगा ए के। अगर एक एक चीज़ दूसरी चीज़ के इक्वल है, यानी कि वन इक्वल टू टू है, तो हम कह सकते हैं टू इक्वल टू वन होगा, यानी कि दोनों आपस में इक्वल हैं, तो हम इसको आगे पीछे भी लिख सकते हैं। इसी तरह से हमारे पास क्या आ जाएगा, रिलेशन सिमेट्रिक आ जाएगा, ये रिलेशन बिलोंग करेगा इसीलिए। फिर हम चेक करेंगे कि क्या ये ट्रांजिटिव है या फिर नहीं। तो ट्रांजिटिव के लिए देखिए अगर ए भी बिलोंग करेगा रिलेशन से, बी सी भी रिलेशन से बिलोंग करेगा, यानी कि A equal to B and B equal to C, तो यहाँ पे ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी, तो ये जिसके कारण रिलेशन ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो देखिए तीनों ही हमारे आ जाएंगे, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। तो देखिए अब जो है हमारे पास टेंथ Example, टेंथ क्वेश्चन है, sorry, give an example of relation which is. देखिए अब यहाँ पे हमें जो है Example देना है, कोई भी Example दे सकते हैं। देखिए जैसे कि फर्स्ट पार्ट है symmetric but neither reflexive nor transitive. देखिए यहाँ पे हम जो है कोई भी Example दे सकते हैं इसको प्रूव करने के लिए। देखिए अभी जो है हमें सिमेट्रिक होना चाहिए, बाकी रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए। जैसे कि अभी हमने एक सम किया था, वही Example मान लीजिए वन टू और टू वन वाला, तो वो तो सिमेट्रिक हो जाएगा, ना तो रिफ्लेक्सिव होगा ना ही ट्रांजिटिव होगा। दूसरा Example देखिए, अगर आपने दूसरा करना हो तो यहाँ पे फाइव सिक्स सेवन का ले लीजिए, फाइव सिक्स से बिलोंग कर रहा है, सिक्स फाइव भी बिलोंग कर रहा है, यानी कि दोनों रिलेशन में हैं, लेकिन फाइव फाइव सिक्स सिक्स और सेवन सेवन रिलेशन में नहीं है। जैसे कि मैंने आपको वन टू थ्री वाला बताया, यहाँ पे मैंने फाइव सिक्स सेवन कर लिया, आप कोई भी ले सकते हैं, Example ही देना है। इसी तरह से देखिए सेकंड पार्ट है transitive but neither reflexive nor symmetric. तो यहाँ पे हमें प्रूव करना है क्या ये ट्रांजिटिव हो सकता है और बाकी रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए। तो Example देखिए क्या ले सकते हैं हम, रिलेशन बना लीजिए, ए जो है छोटा रहेगा बी से, तो यहाँ पे जो है देखिए क्या हो जाएगा, क्या एक बंदा खुद से छोटा हो सकता है, नहीं हो सकता है, तो वो रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा, तो वो रिफ्लेक्सिव नहीं होगा, जैसे कि अभी हम कंडीशन दी गई है। फिर हम क्या चेक करेंगे कि क्या ये सिमेट्रिक भी नहीं है, तो जैसे कि अभी बताया, बताया है मैंने आपको यहाँ पे सिमेट्रिक भी नहीं होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे Example लिया वन और टू का, वन और टू तो रिलेशन से बिलोंग करेगा, लेकिन टू और वन रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा, इसके कारण ये क्या हो जाएगा, not symmetric. अब हमें यहाँ पे शो करना है, जैसे कि Example अब देना है हमें कि ये ट्रांजिटिव है, अगर ए बी रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, बी और सी बी रिलेशन में बिलोंग कर रहा है, यानी कि ए छोटा है बी से और बी छोटा है सी से, तो ए तो बड़ा रहेगा सी से, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, ए छोटा हो गया, सॉरी ए छोटा रहेगा सी से, इसके कारण ये क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो हमें यही Example देने हैं, आपने जो है Example ही देने हैं यहाँ पर, आप कोई भी Example दे सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको समझाया। अब हम जो है इलेवेंथ सम करेंगे। देखिए इलेवेंथ सम में है show that the relation R in the set A of point in in a plane given by R. हमारे पास देखिए क्या गिवन है relation, distance of the point P from the origin is the same as the distance of the point Q from the origin. तो देखिए यहाँ पे P और Q का डिस्टेंस सेम रहेगा ओरिजिन से, तो यहाँ पे हमें चेक कर शो करना है कि ये इक्विवेलेंस रिलेशन है। फर्दर हमें देखिए क्या शो करना है, show that the set of all points related to a point P और is the circle passing through P with origin as the centre. तो देखिए इसको किस तरह से करेंगे हम, सबसे पहले हम यहाँ पे रिफ्लेक्सिव शो करेंगे। रिफ्लेक्सिव किस तरह होगा, देखिए एक डिस्टेंस मान लीजिए कोई भी डिस्टेंस है वो दोनों आपस में इक्वल हैं, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि पी डिस्टेंस इक्वल है पी के, तो दोनों सेम ही रहेंगे, तो हमारे पास ये क्या होगा, रिलेशन से बिलोंग करेगा, जिसके कारण रिलेशन क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। पी पी यानी कि पी पी क्यू क्यू हम कोई भी ले सकते हैं, दोनों ही अगर रिलेशन से बिलोंग करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव। अब हम चेक करेंगे कि क्या ये सिमेट्रिक भी है। देखिए अगर जैसे कि यहाँ पे पी क्यू का डिस्टेंस है तो क्यू पी क्यू का डिस्टेंस सेम है तो क्यू पी का भी सेम ही रहेगा। मान लीजिए वन और टू इक्वल हैं तो टू और वन भी आपस में इक्वल ही होंगे, तो इसलिए यहाँ पे ये सिमेट्रिक हो जाएगा, यानी कि दोनों का डिस्टेंस सेम रहेगा। क्यू पी भी बिलोंग करेगा और पी क्यू भी बिलोंग करेगा, तो ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। अब हम यहाँ पे प्रूव करेंगे कि क्या यहाँ पर ट्रांजिटिव भी हो सकता है। तो देखिए अगर पी क्यू जो है डिस्टेंस सेम है, तो इसी तरह से क्यू और एस का भी डिस्टेंस सेम है ओरिजिन से, तो पी और एस का भी ओरिजिन से डिस्टेंस हमेशा सेम ही रहेगा, इसीलिए वो रिलेशन से बिलोंग करेगा और वो ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो देखिए ट्रांजिटिव होने के बाद ये क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। उसके बाद देखिए हमारे पास जो है ट्वेल्थ क्वेश्चन है, show that the relation R defined in the set A all the triangles are. तो देखिए ट्रायंगल क्या गिवन है, triangle one is similar to triangle two, यानी कि ट्रायंगल जो है हमें ट्रायंगल का सेट दिया गया है वो आपस में इक्वल हैं। तो यहाँ पे हमें रिलेशन चेक करना है इक्विवेलेंस, देखिए किस तरह से हम करेंगे। और इसी के साथ साथ हमें देखिए क्या शो करना है, क्या कंसीडर करना है, consider three right angles triangle, triangle one की जो साइड्स हैं वो क्या है थ्री फोर फाइव, और ट्रायंगल टू की साइड्स क्या हैं फाइव ट्वेल्व थर्टीन, और ट्रायंगल थ्री की भी है सिक्स एट टेन। और हमें यहाँ पे चेक करना है कि इन तीनों के बीच में कौन सा रिलेट कर रहा है आपस में। तो देखिए यहाँ से पहले मैं आपको यही वाला ही पार्ट करवा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर अगर थ्री फोर फाइव से हम चेक करें फाइव ट्वेल्व थर्टीन, क्या इनकी रेशो, रेशो देख लीजिए सेम आ रही है। यहाँ पे रेशो सेम देखिए नहीं बनेगी, लेकिन देखिए थ्री फोर फाइव की रेशो सिक्स एट टेन से कंपेयर करें सेम रहेगी। अगर इनको हम चेक करें तो वो रेशो किसके इक्वल होगी, थ्री इक्वल होगा, थ्री रेशो में किसके इक्वल होगा, सिक्स के इक्वल होगा। इसी तरह से यहाँ पे एट जो है वो किसके होगा, एट जो है हमारा फोर के रहेगा, इस तरह से टेन किसके रहेगा हमारा फाइव के। तो देखिए ये जो है हमारे आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो ये हमारा जो है ये दोनों आपस में कंसीडर कर सकते हैं हम। तो देखिए अब जो हमें जो है इक्विवेलेंस शो करना है, जैसे कि हमारा फर्स्ट पार्ट है ट्रायंगल जो है एक सिमिलर है, तो triangle one equal to triangle two है, यानी कि ट्रायंगल वन ट्रायंगल वन के इक्वल हो सकता है, तो जिसके कारण यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। इसी तरह से अगर ट्रायंगल वन ट्रायंगल टू के इक्वल है, वो रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, तो हम कह सकते हैं ट्रायंगल टू भी ट्रायंगल वन के इक्वल होगा, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, रिलेशन से बिलोंग करेगा, तो ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक। उसके बाद देखिए अब हमें ट्रायंगल तीन तक ले लेंगे, यानी कि जो हमें अब क्या प्रूव करना है, ट्रांजिटिव। ट्रायंगल वन ट्रायंगल टू के इक्वल है, ट्रायंगल टू ट्रायंगल थ्री के इक्वल है, तो ट्रायंगल वन और ट्रायंगल थ्री भी आपस में इक्वल होंगे, तो ये रिलेशन से बिलोंग करेगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा और ये इक्विवेलेंस बन जाएगा। तो देखिए जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था रेशियो के बारे में, देखिए प्रोपोर्शन भी कर सकते हैं हम इसका three by six, four by eight, five by ten हमने लिया और दो तीनों का इक्वल आ रहे हैं वन बाई टू के, यानी कि इन तीनों का, यानी कि ट्रायंगल वन और ट्रायंगल थ्री का जो है आपस में रिलेट हो रहा है। इसी तरह से देखिए थर्टीन सम है हमारे पास, show that, show that the relation are defined in the set of all polygons as are polygon one and polygon two have same number of sides. देखिए पॉलीगन की जो है सेम साइड्स हैं, is equivalence relation, but is the set of all elements is relate a related to the right angle T, जिसकी साइड्स क्या हैं थ्री, फोर और फाइव। तो देखिए सबसे पहले अगर पॉलीगन, पॉलीगन जो है वन और टू के इक्वल है तो पॉलीगन जो है आपस में भी इक्वल रहेंगे, पॉलीगन वन और टू उनकी भी सेम साइड रहेंगी। तो इस तरह से पॉली-, पॉलीगन वन की भी तो सेम ही साइड रहेंगी, अगर उसको हम कंपेयर करें तो खुद से ही वो जो है इक्वल ही रहेगा, तो ये क्या हो जाएगा रिलेशन ट्रांस, ट्रा-, सॉरी रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। इसी तरह से अब हम चेक करेंगे कि क्या पी वन और पी टू इक्वल हैं और पी टू और पी वन भी क्या इक्वल रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर रहेंगे पी वन, अगर पी वन और पी टू बिलोंग करेंगे रिलेशन से तो पी टू और पी वन भी रिलेशन से बिलोंग करेगा, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, देख ट्रांजिटिव सिमेट्रिक हो जाएगा। और उसके बाद देखिए हमारे पास क्या है, पी वन और पी टू रिलेशन से बिलोंग कर रहे हैं। इसी तरह से पी टू और पी थ्री भी अगर रिलेशन से बिलोंग कर रहा है तो हमारा पी वन और पी थ्री भी रिलेशन से बिलोंग करेगा। देखिए अगर पी वन और पी टू की सेम सेम साइड्स हैं, नंबर ऑफ साइड्स, इस तरह से पी टू और पी थ्री की भी सेम साइड है तो पी वन और पी थ्री की भी सेम रहेंगी, जिसके कारण वो भी रिलेशन से बिलोंग करेगा, तो वो क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। देखिए अभी यहाँ पे हमारे तीनों रिलेशन आपस में इक्वल हो गए, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंस रिलेशन बन जाएगा। अब हमारे पास सेकंड पार्ट था इसी में, देखिए अब हमने लिया यहाँ पे ट्रायंगल इसकी साइड से थ्री, फोर और फाइव। अब हमें ऐसा पॉलीगन देखना होगा जिसकी जो है तीन साइड्स रहेंगी, थ्री, फाइव, Three five three four five. तो यहाँ पे जो है इन जो ऐसा पॉलीगन होगा जिसकी जो है तीन साइड रहेंगी, थ्री फोर और फाइव की, तो ये आपस में भी जो है कंपेयर हो जाएगा। इसी तरह से फोर्टीन सम है हमारे पास, let L be the set of all lines in X Y plane and R be the relation in L defined as R. तो देखिए हमारे पास जो है लाइन का दिया गया है एक्स वाई प्लेन पर और लाइन रिलेशन क्या गिवन है, लाइन वन और लाइन टू जो है आपस में पैरेलल है, यानी कि line one parallel to line two. यहाँ पे अभी शो करना है, शो that relation are जो है क्या है, इक्विवेलेंस रिलेशन है। Find the set of all lines related to y equal to two x plus four. तो यहाँ पे हमें इसको भी बताना है, यहाँ पे हमें जो है वैल्यूज फाइंड करनी होगी। तो देखिए किस तरह से करेंगे हम। सबसे पहले जो है हमें लाइन वन और लाइन टू परपेंडिकुलर सॉरी पैरेलल हैं, यानी कि एक लाइन खुद के पैरेलल हो सकती है। इसी तरह से हमारा पहला पार्ट जो है सॉल्व हो जाएगा, यानी कि वो रिफ्लेक्सिव होगा। इसी तरह से देखिए एल वन एल टू जो है आपस में पैरेलल हैं, एल वन पैरेलल है एल टू के, तो हम कह सकते हैं कि एल टू पैरेलल है एल वन के, तो ये दोनों आपस में जो है पैरेलल होंगी, तो ये दोनों जो है रिलेशन में बिलोंग करेंगे, जिसके कारण ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। फिर देखिए हमारे पास जो है ट्रांजिटिव करना है हमें, अगर लाइन वन जो है लाइन टू के पैरेलल है, इसी तरह से लाइन टू लाइन थ्री के पैरेलल है, तो देखिए ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो ये दोनों भी आपस में पैरेलल हैं, तो हम कह सकते हैं कि वन और थ्री जो यानी कि फर्स्ट और थर्ड लाइन जो है वो भी आपस में क्या रहेंगी, पैरेलल रहेंगी, जिसके कारण रिलेशन क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए हमारे पास जो है लाइन गिवन थी y equal to two x plus four, तो अब यहाँ पे जो है हमें वैल्यू बतानी थी, तो देखिए वैल्यू किस तरह से हम करेंगे इसकी। आपको याद होगा हमने प्लस वन में क्या किया था, स्लोप वाला किया था ना, तो यहाँ पे स्लोप देखिए हमारा क्या होगा, उसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन थी y equal to m x plus four था, यानी कि एम एक्स प्लस सी था। तो यहाँ पे जो है हमारा m क्या आ जाएगा, x के साथ देखिए मल्टीप्लाई में टू है, यानी कि m हमारा टू आ जाएगा, इसलिए यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे जो है सेम साइड्स के स्लोप बनेंगे, यानी कि सेम स्लोप कितना आ जाएगा टू, और यहाँ पे जो है हमारा यही हमें दिखाना था कि वैल्यू क्या रहेगी। इसी तरह से देखिए हमारे पास क्वेश्चन फिफ्टीन और क्वेश्चन सिक्सटीन है, यहाँ पर हमारा एम सी क्यू है, तो देखिए ध्यान से एक नंबर में आ सकता है। Let R be the relation in the set one two three four given by, relation देखिए क्या है, one two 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 one one four four one three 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 two. तो यहाँ पे हमें चेक करना है कि कौन सा आंसर इनमें चारों में से सही रहेगा। तो देखिए रिलेशन सबसे पहले हम इसको चेक कर लें, क्या अब हमारे पास रिलेशन में one one two two three three four four आ रहा है। देखिए वन वन है, टू टू है, थ्री थ्री भी है और फोर फोर भी है, तो ये रिफ्लेक्सिव तो रहेगा। देखिए सबसे पहले रिफ्लेक्सिव हो गया, उसके बाद हम चेक कर सकते हैं सिमेट्रिक का। तो देखिए जैसे कि वन टू हमारे पास रिलेशन में है, तो क्या टू वन हमारे पास रिलेशन में आ रहा है, तो हमारे पास देखिए टू और वन रिलेशन में नहीं बनेगा।
तो ये, तो ये हमारा रिलेशन से बिलोंग नहीं करेगा, तो ये सिमेट्रिक भी नहीं रहेगा। फिर हम चेक कर सकते हैं ट्रांजिटिव के लिए। तो देखिए अब सबसे पहले हमारा हो गया कि सिमेट्रिक रिफ्लेक्सिव है लेकिन जो है सिमेट्रिक नहीं है। तो अब ट्रांजिटिव देखिए, ट्रांजिटिव हमारे पास है या फिर नहीं। तो ट्रांजिटिव के लिए देखिए इसी को अगर ले लीजिए वन टू है, तो क्या हमारे पास टू से शुरू, टू से शुरू होने वाले और नंबर देखिए, जैसे कि यहाँ पर टू टू है तो यहाँ पर हमारे पास नहीं रहेगा। देखिए इसी तरह से हमारा जो है क्या Example हो जाएगा, हमारा जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो ये हमारा जो है ट्रांजिटिव रहेगा। देखिए रिलेशन क्या बन गया हमारा, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव बन गया लेकिन सिमेट्रिक नहीं बना, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बी। इसी तरह से देखिए हमारे पास सिक्सटीन क्वेश्चन है, let R be the relation set in the set, हमारे पास रिलेशन क्या है, A equal to B minus two. तो देखिए यहाँ पे बी की वैल्यू हमें सिक्स से बड़ी रखनी है, तो यहाँ पे आंसर देखिए क्या बनेगा, अगर हम यहाँ पे सिक्स से बड़ी वैल्यू रख दें यानी कि सेवन रखें, सेवन माइनस टू क्या बनेगा, सेवन माइनस टू फाइव बनेगा, यानी कि सेवन और टू का कोई रिलेशन दिख रहा है आपको इनमें से, ऑप्शन में से नहीं दिख रहा। देखिए टू फोर है, थ्री एट है, सिक्स एट है, एट सेवन है, ये हमारे पास नहीं है। फिर हम यहाँ पे एट पुट करके देखें, एट माइनस टू क्या हो जाएगा, सिक्स, यानी कि क्या होगा, सिक्स और एट होगा। तो देखिए क्या हमारे पास सिक्स और एट इसमें बिलोंग कर रहा है, सिक्स और एट, देखिए two four three eight six eight, तो ये देखिए सिक्स एट आ गई, यानी कि हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी सही रहेगा। तो जिससे हमारा जो आंसर होगा क्या होगा, करेक्ट सी आंसर होगा। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको Video पसंद है लाइक कर दें, दोस्तों को शेयर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। अगर आपका कोई इस एक्सरसाइज में डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका डाउट जल्द ही क्लियर कर दूंगा। और सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, इसलिए ज़रूर सब्सक्राइब करें।